नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Yfm security में। सबसे इंपॉर्टेंट वीडियोस में से एक आज का वीडियो होने वाला है, क्योंकि आज मैं आप सभी को hik pro connect के बारे में अनबाउंड कैसे होते हैं, ऑथेंटिकेट कैसे करते हैं, इसके बारे में मैंने बता दिया है। वीडियो देख लीजिएगा, टेक्नीशियन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो सीसीटीवी का काम करते हैं। आज मैं आपको बताऊंगा कि डिवाइस की हेल्थ monitoring कैसे करते हैं, डिवाइस को ऐड कैसे करते हैं, डिवाइस में क्या-क्या फीचर्स, और आपको जानकर आश्चर्य होगा, मतलब समझिए कि एक DVR की कॉपी हो जाती है, मतलब कि एक दूसरा DVR की सेटिंग्स आप कर लेते हैं। ए टू जेड सेटिंग्स है, शायद ही कोई सेटिंग्स हो जो आपको नहीं मिलेगी, तो सब कुछ आप कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? घर बैठे खुद आप कहीं किसी और के डिवाइस को खुद से मॉनिटर कर सकते हो, खुद से आप सेटिंग्स कर सकते हो, हार्ड डिस्क को फॉर्मेट कर सकते हो, नोटिफिकेशन इनेबल कर सकते हो, मोशन डिटेक्शन ऑन कर सकते हो, फेस डिटेक्शन ऑन कर सकते हो, line crossing detection, intrusion detection, बहुत सारी चीजें कर सकते हो। मगर कैसे कर सकते हो ये आज की वीडियो में आपको पता चलेगा। तो वीडियो का अंत तक देखिएगा, वीडियो लंबा है बट काफी इंफॉर्मेशन और नॉलेज मिलेगी आपको, तो वीडियो को जरूर प्रयास कीजिएगा, वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि मैं समझूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया। लाइक करना नहीं भूलिएगा। शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो कुल मिलाकर यहाँ पर hik pro connect में आप डिवाइस को ऐड कर सकते हो और ऐड करके आप किस तरीके से सारी सेटिंग्स कर सकते हो वो सारी चीज़ें यहाँ पर दिखाई गई है। और ये देख लीजिए कैसे आप ऐड कर सकते हैं। सिंपल सा ऐड डिवाइस का ऑप्शन है, मैनुअली ऐड कर सकते हो, क्यूआर कोड से ऐड कर सकते हो या फिर सिंक्रोनाइज करके आप ऐड कर सकते हो। यहाँ पर एग्री करना है और हिक कनेक्ट से मैं ऐड करता हूँ। सिंपल सा है, health monitoring या डिवाइस सिंक्रोनाइजेशन से भी आप कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए गेट health monitoring से हम करते हैं और यहाँ पर एग्री का ऑप्शन आता है। आपको याद रखना है hik कनेक्ट ऐप आपके मोबाइल में जो है बस यूजर आईडी पासवर्ड सामने का हो, आपको लॉगिन करना है, सिंपल सा हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर ऐड करके देखता हूँ, सिंक्रोनाइज का ऑप्शन आता है और ऑप्शन आने के बाद देखिए इजी वे पे ये सिंक्रोनाइज हो जाता है। जैसे सिंक्रोनाइज होता है, सिंक्रोनाइज होने के बाद आपको काफ़ी चीज़ें देखनी पड़ती है, वो यहाँ पर health monitoring में आ जाती है, कंप्लीट डिटेल्स आ जाती हैं। आप मॉनिटर आप आसानी से कर सकते हो। पहले मैं सेटिंग्स को दिखाता हूँ क्या क्या सेटिंग्स कर सकते हो। यहाँ पे देखिए मॉडल नंबर है, फर्मवेयर का वर्जन है, डिवाइस का टाइम दिया हुआ है और एबनॉर्मल है, मैंने टाइम सही नहीं है या फिर टाइम का जोन गलत है या फिर टाइम गलत है, बाकी हार्ड डिस्क की स्टेटस है, कैमरे की स्टेटस है, आ, सारी चीज़ें क्लियर दे दी। हार्ड डिस्क के बारे में टोटल चीज़ें दी हुई है, नॉर्मल है, स्पिन टाइम नॉर्मल है, ओवर राइट कर रहा है कि नहीं कर रहा है, सेल्फ इवोल्यूशन नॉर्मल है कि नहीं है, तो सारी डिटेल्स यहाँ पर दी हुई है। तो कुल मिलाकर एक बेहतरीन तरीके से इसको डिज़ाइन किया गया है। अब देखते हैं लाइव व्यू प्लेबैक तो आप यहाँ पर देख ही सकते हो। अब यहाँ पर सिस्टम्स में देखते हैं हम क्या-क्या सेटिंग्स कर सकते हैं, क्या वो सारी सेटिंग्स कर सकते हैं जो DVR में हम कर सकते हैं वो देखते हैं। यहाँ पर जैसे सिस्टम बेसिक इंफॉर्मेशन में जाते हैं तो यहाँ पर आपको डिवाइस का नेम आता है, डिवाइस का नंबर आता है और यहाँ पर डिवाइस का मॉडल नंबर आ रहा है, फर्मवेयर का वर्जन आ रहा है। यहाँ पर टाइम सेटिंग देखिए ऊपर में बिल्कुल टाइम जोन यहाँ का गलत है। टाइम जोन क्या है, सिंगापुर का है।
तो टाइम जोन बीजिंग का का है वो सही नहीं है, आपको इंडिया का टाइम जोन जानना होता है, बाकी टाइम सही चल रहा है। तो कुल मिला के ये गलती थी। और इसके अलावा R S two thirty four two port, R S four eighty five and about open source licence वगैरह सारी चीज़ें दी हुई। मेंटेनेंस में एक बहुत अच्छी चीज़ क्या मिली मुझे, रिबूट। मान लेते हैं डिवाइस ऑफलाइन चल रहा है या कुछ इश्यूज है, तो कई बार नहीं होता कि रिबूट कर लेते हैं तो ठीक हो जाता है, तो आप रिबूट यहाँ से कर सकते हो। लॉग इन्फॉर्मेशन है, सिस्टम सर्विस है, लाइव व्यू कनेक्शन की सारी सेटिंग्स यहाँ पे दी हुई है। इसके बाद नेटवर्क में जाते हैं। अब नेटवर्क में आपको जो सिक्योरिटी है, सॉरी सिक्योरिटी में R T S P authentication है, सर्विस सिक्योरिटी सर्विसेज क्या क्या है वो दिया हुआ है, टेलनेट और इनेबल एस एस एच के लिए दिया हुआ है। नेटवर्क बहुत इंपॉर्टेंट है। नेटवर्क में यहाँ पर एक बेसिक सेटिंग्स दी हुई है, एडवांस सेटिंग्स, बेसिक सेटिंग्स में यहाँ पर वर्किंग मोड दिया हुआ है। डी एच सी पी आप इनेबल कर सकते हो, डिसेबल कर सकते हो। उसके अलावा यहाँ पर आप आईपी डाल सकते हो, I P V four, subnet mask कैसे आप डाल सकते हो। सिंपल जैसे आप D V R N V R में आप माउस से डालते हो, फिल करते हो, सिर्फ उसी तरह से आप यहाँ भी कर सकते हो। तो सिंपल तरीके से दिया हुआ है। डी डी एन एस आप इनेबल कर सकते हैं, हालांकि डी डी एन एस की जरूरत नहीं है। पोर्ट के बारे में दिया हुआ, पोर्ट एच टी पी जितने भी पोर्ट हैं, इसके बाद नेट का ऑप्शन दिया हुआ है, U P N P enable है, डिसेबल है, सारी चीज़ें, H T T P, H T T P S, तो पोर्ट फॉरवर्डिंग वगैरह, ओपन सोर्स लाइसेंस वगैरह सारी चीज़ें आप यहाँ पे दे सकते हो। नेटवर्क सेटिंग्स यहाँ जाते हैं तो यहाँ पर एस एम टी पी सर्वर यानी कि ईमेल की नोटिफिकेशन सेटिंग्स के बारे में दी हुई है, बट इसकी ज़रूरत अब नहीं पड़ती। यहाँ पर ऑन विफ के बारे में दिया हुआ, ऑन विफ इनेबल है कि नहीं है, कैमरे को ऐड है कि नहीं है, यहाँ पर दिया हुआ है। और वाईफाई, ये मॉडल वाईफाई को सपोर्ट करता है, तो यहाँ पर वाईफाई का कौन से वाईफाई से ऐड है वो सारे दी हुई है। आप अगर नहीं किसी से ऐड करना है तो यहाँ पर आप पासवर्ड की डाल सकते हैं, अगर सामने कोई हो और वो अगर डाल रहा है यूएसबी रिसीवर तो यहाँ से आप कर सकते हो। नेटवर्क सर्विस यहाँ पर दी हुई है, R T S P protocol web socket के अलावा H T P, H T T P और एच टी टी पी एस के बारे में भी सारी इन्फॉर्मेशन दी हुई है। सिक्योर्ड कनेक्शन आप ऑन कर सकते हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वीडियो एंड ऑडियो में समझना बहुत ज़रूरी है। पैरामीटर सेटिंग्स हो गई, आप यहाँ पे बीट रेट सेट कर सकते हो, जो बार बार बीट रेट के कारण इश्यूज होता है। आप कस्टमर के पास जाते हैं, वहाँ पर नहीं होता है, आपका दिन जाता है, समय जाता है, बर्बाद होता है। ये सारा ही pro connect ने दे दिया यहाँ पर, मतलब DVR के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। मतलब ये जो सर्विस आपको मिला है ना, ये अमेजिंग सर्विस है। यहाँ पर कैमरा कौन कितने मेगापिक्सल का वो दिख रहा है, टेन एटी का। वीडियो एंड ऑडियो आप सेट कर सकते हो। आपका कभी क्वेश्चन रहा था ना कि ऑडियो नहीं आ रहा सर, तो यहाँ पर आप देख लीजिए वीडियो में ऑडियो सेट है कि नहीं। मेन स्ट्रीम आप देख सकते हो, सब स्ट्रीम आप सेटिंग्स कर सकते हैं, वीडियो की quality, frame rate, bit rate, H point two six five pro on है कि नहीं है। मतलब ये एक बहुत बड़ी सेटिंग्स है और इस सेटिंग्स के लिए आपको क्लाइंट के पास दिन भर रहना पड़ता है, चक्कर लगाना पड़ता है। तो वो चीज़ें Hikvision ने दूर कर दी और मुझे नहीं लगता किसी और सिस्टम में या किसी और ब्रांड में ये चीज़ें अब तक आई है, फ्यूचर में नहीं पता बट अब तक नहीं आई है। तो अमेजिंग, ये बहुत बेहतरीन अपडेट है Hikvision की ओर से। इसके अलावा इमेज सेटिंग्स में हम जाते हैं तो यहाँ पर देख लीजिए डिस्प्ले सेटिंग्स में ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट, शार्पनेस वगैरह सारी चीज़ आप सेट कर सकते हो। और एक और चीज़ है OSD सेटिंग्स भी आप कर सकते हैं। सारी चीज़ें मैं आपको दिखा रहा हूँ, मैं सारी चीज़ें मैं, मैंने डिनॉइजिंग ऑन करके मैंने देखा, ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट मैंने सब कुछ करके देखा, सारा सही तरीके से वर्क करता है। OSD में आपको सेटिंग्स करना है। यहाँ पर अगर आपको लगता है कि नहीं मुझे उसका नाम बदलना है तो DVR के पास रहने की जरूरत नहीं। कैमरा नंबर वन की जगह अगर मान लेते हैं आप ग्राउंड आप देना चाहते हैं, प्ले ग्राउंड देना चाहते हैं या कुछ भी आप लिखना चाहते हो, ईजी वे में पॉसिबल है। बस ये जो चीज़ें हैं ना, ये इस बार जो अपडेट Hikvision का आया है ये खासकर टेक्नीशियन के लिए बहुत कम ऐसा होता है जो Hikvision टेक्नीशियन के लिए कुछ करती है, बट इस बार जो हुआ ना ये बहुत ज़बरदस्त है। यहाँ पर प्राइवेसी मास्क इस तरीके से आप ऑन कर सकते हो, किसी चार एरिया में प्राइवेसी मास्क ऑन कर दीजिए, रिकॉर्ड आपका ये चीज़ नहीं होगा। जहाँ पर जो चीज़ आपने हाइड कर दी आपका रिकॉर्ड नहीं होगा। आप ये चीज़ें खुद से कर सकते हो, आपको जाने की जरूरत नहीं है। मतलब सोचिए कि मान लीजिए कि आपका कोई स्टाफ है वो दूर में जाके काम कर रहा है, उसे सारे नहीं आती सारी जानकारी, आप यहाँ पर कर सकते हैं सारी चीज़ें, उनको सिखाने की भी जरूरत नहीं। तो ये चीज़ है। अब देखिए यहाँ पर इस बेसिक इवेंट में आप देख लीजिए, नॉर्मल इवेंट है, जो आप एक्सेप्शन है वो सारी सेटिंग्स है। मोशन डिटेक्शन की आप एरिया भी सेट कर सकते हो, यहाँ पर देख लीजिए enable motor motion detection, PTZ control में है, और डिवाइड सिंक्रोनाइजेशन है, एरिया सेटिंग्स है, आर्मी शेड्यूल है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये सारी चीज़ें अगर आपके स्टाफ को नहीं आता है तो आप खुद से घर बैठे आप कर सकते हैं। मतलब ट्रेंड स्टाफ नहीं भी हो तो भी आपका काम अब हो जाएगा, क्योंकि Hikvision ने इतनी अच्छी सुविधा आप सभी के लिए दे दी है। यहाँ पर स्मार्ट इवेंट में line crossing detection, intrusion detection में आते हैं। आपको मैं दिखाता हूँ थोड़ा सा सीन चेंज डिटेक्शन में आप इनेबल कर सकते हो। यहाँ पर आर्मिंग शेड्यूल और लिंकेज मेथड कर सकते हैं, इंट्रूजन डिटेक्शन ऑन कर सकते हैं। इंट्रूजन, इंट्रूजन डिटेक्शन में मैं थोड़ा सा एरिया सेटिंग्स करके आपको थोड़ा सा दिखाने की कोशिश करता हूँ। जस्ट डेमो है, बट ये भी काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करता है। सारी सेटिंग्स मैंने खुद करके देखी है। आ, मैं आपको यहाँ पे देख लीजिए आर्मिंग शेड्यूल कब से कब तक आपका इंट्रूजन डिटेक्शन ऑन रहे, ये चीज़ें दी हुई है। और इसके अलावा आप देख लीजिए एक्सेप्शन डिटेक्शन सारी चीज़ें दी हुई हैं। तो ये आ, सच में बहुत अच्छा है। मैं एरिया सेटिंग्स करके आपको दिखाता हूँ, ड्रॉ एरिया करके मैं दिखाता हूँ, किसी एरिया को इंट्रूजन एरिया को मैं बनाता हूँ ताकि वहाँ पर कुछ हो तो वहाँ पर कुछ हरकत हो, वो सिलेक्टेड एरिया में देखिए इस तरीके से आप सिलेक्ट कर सकते हो। मैं जस्ट रफली मैं कर रहा हूँ बस आपको दिखाने के लिए। तो इस तरीके से आप सेट कर सकते हैं। तो कुल मिला के ऐसे आप सेट कीजिए। और चलिए मैं यहाँ पे क्लियर मैंने कर दिया है। अब मैं वापस लाइन क्रॉसिंग डिटेक्शन भी सेम उसी तरीके से लाइन आप क्रॉस कर सकते हो।
सारी चीज़ें बिल्कुल अच्छी तरीके से काम करती है। और, और इसके अलावा भी काफ़ी चीज़ें हैं। स्टोरेज में तो मैं हैरान हो गया। स्टोरेज सेटिंग्स मैं आपको दिखा दूँ, शेड्यूल सेटिंग्स आप यहाँ पर कर सकते हैं, रिकॉर्डिंग सेटिंग्स कर सकते हैं, शेड्यूल को सेट कर सकते हैं। स्टोरेज मैनेजमेंट बहुत अमेजिंग है, मतलब कि यहाँ पर स्मार्ट सेटिंग्स आप कर सकते हो, बैड सेक्टर। इसके अलावा हार्ड डिस्क दिख रहा है आपको कि कितनी कैपेसिटी का है, और जब आप वहाँ पर क्लिक कर सकते हो हार्ड डिस्क को फॉर्मेट कर सकते हैं। मगर अगर आपको आप परमिशन मिल गया कि हार्ड डिस्क को आप फॉर्मेट कर दीजिए या कैसे फॉर्मेट करना है, तो क्लाइंट के पास जाने की ज़रूरत नहीं, मतलब ये काम भी आपका हो रहा है, यहीं से सारा काम हो जाएगा। और क्लाउड स्टोरेज के सेटिंग्स भी आप यहीं से कर सकते हैं। सिर्फ जो है इंटरनेट होना चाहिए, ब्रॉडबैंड होना चाहिए। आप क्लाउड की आईडी वगैरह बनाकर आप यहीं से बैठे-बैठे क्लाउड स्टोरेज की भी सेटिंग्स कर सकते हो। मतलब अगले को इतनी सुविधा Hikvision वाले ने दे दी hik pro connect से कि मैं आपको बता नहीं सकता हूँ। तो आप देखिए, इन चीज़ों को यूज़ कीजिए, और अगर आपने नहीं किया तो कंपनी से ऑथेंटिकेट कराइए अपने hik pro connect को। यहाँ पर देखिए नेट एचडीडी है, ये भी काफ़ी अच्छे तरीके से सेटिंग्स आप कर सकते हैं, हालांकि इसका यूज़ उतना नहीं होता है। इसके अलावा कुछ और चीज़ें थी, आपके monitoring में कितना सपोर्ट करती है, अब मैं वो आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर देखिए सारा शेड्यूल है, लाइव व्यू परमिशन है, डिवाइस टाइप है, और उसके अलावा मैंने एक ऐड करने की कोशिश की तो मुझे एक नोटिफिकेशन आया डिवाइस एक्सेप्शंस का, क्या आया वो भी मैं दिखाता हूँ। यहाँ पर देख लीजिए सारी चीज़ें आपको मिल रहा है, मिल रही हैं। तो देखिए कैमरा, हार्ड डिस्क, सबकी इन्फॉर्मेशन। अब यहाँ पे देखिए मुझे जो मैंने एक और DVR को ऐड किया तो मुझे कुछ अलग तरीके से इन्फॉर्मेशन आया। देखिए यहाँ पर क्या आया कि द डिवाइस का फर्मवेयर, फर्मवेयर जो है वो काफ़ी ऑड है, मतलब कि ओल्ड है। आपको इसको फर्मवेयर अपडेट करना होगा ताकि ये सपोर्ट कर सके hik pro connect को। तो सोच लीजिए कि ये चीज़ें hik pro connect के लिए आपको फर्मवेयर अपडेट चाहिए और सारी monitoring यहाँ पर हो जाता है। खैर हेल्थ monitoring मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट सर्विसेज ली हुई है, तो जब भी कोई DVR ऐड करते हैं तो वहाँ पर ऑप्शन आता है। अब ये आपको मैनेजमेंट में कितनी सुविधा देगी, यहाँ पर देखिए मुझे हेल्थ monitoring की नोटिफिकेशन भी आई है। यहाँ पर नोटिफिकेशन क्या आई है कि यहाँ पर जो है आपका डिवाइस जो है फर्मवेयर का नोटिफिकेशन आया था वो है। आपको हमेशा नहीं देखना, आप दिन में एक बार देख लीजिए कि आपने जहाँ जहाँ कनेक्शन किए वहाँ क्या क्या चीज़ें आ रही है, क्या प्रॉब्लम आ रहा है। कुछ प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको यहीं से बैठ के सॉर्ट आउट कर लीजिए, आपको जाने की जरूरत नहीं। ये एक बहुत अच्छा चीज़ है। यहाँ पर व्यू रिपोर्ट देख सकते हैं आप, पीडीएफ फॉर्मेट में आपको रिपोर्ट मिल जाता है कि आप आपके डिवाइस जो है कब लॉगिन हुए, लॉग आउट हुए, ऑनलाइन हुआ ये सारा काम, या फिर आ, किसने लॉगिन किया, मतलब कि आईपी के थ्रू सारी चीज़ें आपको मिल जाती। मतलब इस तरह से रिपोर्ट का सैंपल मिलता है फर्स्ट 50 लॉगिन का। आ, मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, ये देख लीजिए। तो मतलब ये क्वेश्चन आया था कि मैं कैसे पता करूँ कि मेरे डिवाइस को कब कब लॉक किया गया है, कब कब खोला गया, ओपन किया। यहाँ पर सारी चीज़ें दी हुई है, कब कब लॉगिन की हुई है, क्या क्या सेटिंग्स की हुई है, मतलब कि सारी रिपोर्ट Hikvision दे रही है।
मतलब ये आप सॉफ्टवेयर के तरह सारा जो आपके वेबसाइट्स की रिपोर्ट्स आती हैं उस तरीके से Hikvision पूरे DVR की monitoring करके दे रहा है और आपको नोटिफिकेशन भी आ जाएगा। अब आपको वहाँ पर सिलेक्ट करना है कि आपने हैंडल किया कि नहीं हैंडल किया, वो भी मैं आपको बताऊंगा। मतलब कि मैनेजमेंट करना भी बहुत आसान है, नोटिफिकेशन आ जाता है तो आपको ये नहीं जानना कि किसी क्लाइंट का आपने एएमसी लिया तो आपको इससे सपोर्ट मिल जाएगा बहुत सारा। क्लाइंट के पास जाने की जरूरत नहीं और क्लाइंट को क्या पता क्या हो रहा है, तो क्लाइंट भी खुश होगा कि हाँ देखिए यहाँ पर एक्सेप्शन सेंटर आया, अगर आपने दिया पर अनहैंडल्ड आया, आप क्लिक कीजिए सॉल्व कर दिया रिजल्ट, तो यहाँ पर आप क्लिक कीजिए सॉल्व कर दिया। यहाँ पर कुछ आपको लिखना लिखे टू बी कंसिल्ड या चेक्ड, जो भी आपको करना है, आपको कल चेक करना है तो वो डाल दीजिए, कल आ जाएगा। मैंने यहाँ पर सॉल्व कर दिया, हैंडल कर दिया, तो ये तरह से आ गया। तो उम्मीद करता हूँ कि इससे आप काफ़ी चीज़ें सीखेंगे और hik pro connect को इंस्टॉल करके कंपनी से ऑथेंटिकेट कराकर अपना।